उत्तर प्रदेश में विधान परिशत चुनाओं के नतीजे लगवाग आ गए हैं और बीजेपी की ज़्यादा सीटों पर जीत हुई हैं मरसादबाचीश के लिए मौजूद हैं मतस्य मंत्री और निशाद पार्टी गराश्ट्री अद्ध्ष संदे निसाजी सर नतीजे आ चुके हैं बीजेपी की ज़्यादार सीटों पर जीत हुई है आप भी मलसी हैं आप भी बीजेपी सयोगी हैं क्या कहेंगे उनको जिन लोगों ने जीत के लिए वोट डाला था और मोदे जी योगी जी की नीतियों का समर्थन किया था चुकि यह मेलसी का चुना हुए प्र कावर्ट के जो भी नीत बनी हो वो सभी जाती सभी धर्म के लिए किया हूँ और उसे धरातल पर उता रहा हूँ और इसकी वजह से 2022 की चुनावे जंता ने उसे समर्थन दिया था और उसको मोहर लगाये था सुसासन पर उसको फिर से उन जन प्रतिन दोने जो वोट डाला ह उसे मैं बढ़ाये देता हूँ चुने वे जन प्रतिनों बनाई देता हूँ और इस उसासन ब्यवस्ता और नीतियों को बढ़ाये देता हूँ सर विधान सभा के पाद विधान परिशद में भी बीजेपी को लगबग बहुमत मिल गया है तो कितना अब आसान रहेगा काम करना है निश्ची तरूप से पुरा आसान हो जाएगा कि जनता का देश है जनता के लिए कानून बनते हैं जनता की हितों के लिए बनता है जनता की कानून से सेवा भी तो नीतियों से सेवा हो रहे थी अब परमानेंट कानून बना के उनकी सेवा की जा सकते हैं कईन कई कुछ आईसे अपवाद हो जाते हैं वो उसको आननिता नहीं लेना चाहिए और बहुमत भार्थी जंता पारटी के पक्षम में और बहुमत से ही जंता की सेवा होती है अगरी मंत्री से मुलगाथ होगे? अँनिसीतरी उसे जो मेरे मंत्राले मिला है उसे एक नंबर पर उत्तर प्रदेश में जीलों की संख्या, पोकर आपकों की संख्या बहुत अत्यदिक है बड़ी-बड़ी नदिया है तो ऐसे में उत्तर प्रदेश के उस नदियों से मस्द पालन और पादन करके अंतरास्टी अस्तर पर उसे लाए जा सक है उस किरे मैं महत्स मंत्री से भी मिलूगा और किरे मंत्री से भी आशिरवाल लूगा चुकि उन्होंन दर्मिन प्रदान जी से मुलाकात होगी चुकि उन्होंने निसाथ पार्टी के उन्हों सभी पार्टी के जो पदाधिकारी थें जिने हमने टिकट दिया था उन्होंने भारती जंता पार्टी जैसे आपनी हुई हमने निसाथ पार्टी को भी जान में रखके उन्होंने तन तरिकार इसे हम लोगों के आगरेपर मोदी जी जी अमिच्छा जी ने इस मंत्राले को किर्षी मंत्राले से अलग करके इसे उत्पादन सम्ता बनाने कर देए और चाहते वह फिसर में जोड़ दिया जा और तरप्रत में अस्पस्ती करण किया गया फिसर में कौन है कि वेटमला बिंदकास्यपकार दिवर एक पार बात तो मैं सभागे सालियों कि जिस समाज का जो है संघर्स कर रहा था और समाज की सेवा का आउसर मिला हुआ और स्पेसे मे जो भी जाती के लोग होंगे उन्हें भी आउसर प्रदान के लिए बिदान सभा के बाद बिदान परिशाद में भी सभा की हार हुई है चुकि आप लोग सहयोगी रहे तो आप लोग ने विड़ी मेहनत किये वी जेपी के लिए अब देखे तो 2014 से लगाता सपा जब तक थी मलाहिम सिंग्जे थी तब तक सपा थी जो कि कोई भी आदमी जिस पीसी भी पार्टी को बनाता तो उसकी नीतियों को धरातल पर आता और जो किसी को बिरासत में जाता तो आप उसको हिरासत समझ कर उसे काम करता आज के दिन में समाजबात का नारा देने वाले रोग उने कुछ किया ने थी साल से असली में समाज बात तो मुदी जी ने किया है योगी जी ने किया है जब सरकार आती थी तो अपने ट्रेडिशनल लोट बैंक को ध्यान देते थे लेकिन आप देखे योगी जी मुदी जी बिना मुसलमान को भी उतनी सुब्दा जितनी सबीज को हैं, हर जाती को धर्म को उतन तो इसलिए आज की दिनों भारती जंता पार्टी की नीतियों का सब लोग समर्थन कर रहा है। खबर आपकी जबापकी